Hello everyone, good morning. मैं आपका स्वागत करता हूं इस वीडियो में। आज भी डिस्कस करेंगे आज के करंट अफेयर के कुछ इम्पोर्टेंट एमसीक्यू और इम्पोर्टेंट फैक्ट की, और डेफिनेटली आने वाले एग्जाम के लिए यूजफुल होगा। Let's the start. So first
Current affair. Bharat का पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत 4 अगस्त को ट्रायल के लिए समुद्र में उतारा। इससे पहले जुलाई के आखिरी में विक्रांत को वेनिस ट्रायल सफल रहे थे। ऐसे में विक्रांत को 2022 में नौसेना में शामिल किए जाने की उम्मीद जता रही है, जिसका नाम आईएनएस विक्रांत पर रखा गया है, जिसने 1971 के युद्ध में निर्णायक भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट है, भारतीय हॉकी टीम ने इकतालीस साल बाद रचा इतिहास, जर्मनी को हराकर जीता ब्रॉन्ज। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत की हॉकी टीम ने रच दिया इतिहास। नेक्स्ट है, वर्ष 2019 के बालाकोट हवाई हमले पर आधारित नई पुस्तक गरुड़ प्रकाशन द्वारा प्रकाशित पुस्तक का नाम है Balakot air strike how India avenged Pulwama नामक नई पुस्तक लिखी गई है, जो नौसेना के अनुभवी मनभट्ट द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है, भारत के पूर्वी लद्दाख में दुनिया के सबसे ऊंचे स्थान पर बनाई सड़क, जिसका उन्नीस हज़ार तीन सौ फुट की ऊंचाई पर है। बीआरओ ने पूर्वी लद्दाख में उमलिंगला दर्रे के पास दुनिया के सबसे ऊंचे स्थान पर वाहन चलने योग्य सड़क का निर्माण किया गया है। लद्दाख के बारे में जानते हैं। लद्दाख एक केंद्र शासित प्रदेश है जो 31 अक्टूबर 2019 को बनाया गया था। राजधानी लेह कारगिल है। लेफ्टिनेंट गवर्नर राधाकृष्णन माथुर प्रथम, ये कौन सा है? तो ये प्रथम है। नेक्स्ट है, आईआईटी रुड़की ने भूकंप के पूर्व चेतावनी mobile app earthquake early warning mobile app launch किया है। यह भूकंप के शुरुआती में पता लगा सकती है और राज्य में महत्वपूर्ण भूकंप आने की पहले चेतावनी जारी कर सकती है। नेक्स्ट है, समग्र शिक्षा योजना। आर्थिक मामले के मंत्रिमंडल समिति ने हाल ही में संशोधित समग्र शिक्षा योजना को पाँच वर्षों की अवधि के लिए एक अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2026 तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है, जिसमें कुल परिव्यय दो लाख चौरानवे हज़ार दो सौ तिरासी पॉइंट जीरो फोर करोड़ रुपया होना है। नेक्स्ट है, रवि दहिया ने ओलंपिक में रजत पदक जीता, जो हरियाणा के सोनीपत के रहने वाले पहलवान हैं। वो टोक्यो ओलंपिक 2020 2020 मेडल जीता, संतावन केजी के भार वाला। वह युगबे के बेहतरीन डिफेंस का नज़ारा पेश किया और अंकों के आधारित यह मुकाबला सात चार से जीता है। नेक्स्ट है, कुमार मंगलम बिड़ला ने वोडाफोन आइडिया के गैर कार्यकारी निर्देशक के और गैर कार्यकारी अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। अब हिमांशु कापनिया को गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया।
इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पहला है, वित्त वर्ष 2021-22 के लिए केंद्र सरकार ने मुद्रा ऋण का लक्ष्य घटाकर कितने लाख करोड़ रुपया कर दिया है? तो तीन लाख करोड़ रुपया, जो इससे पहले 3.21 लाख करोड़ था। इस योजना के तहत बैंकों और गैर बैंकिंग को वित्तीय कंपनियों द्वारा लघु व्यवसाय इकाइयों को उद्यमशीलता गतिविधियों के लिए 10 लाख रुपया तक का ऋण दिया जाता है। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस मूल के लोगों को का एक अस्थायी मंच स्थापित करने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो अफ्रीकी मूल का, जो अस्थायी मंच नक्सलवाद, ज़ेनोफोबिया, नक्सल भेदभाव और असहिष्णुता की चुनौती का समाधान करने में विशेषज्ञ सलाह प्रदान करेगा। नेक्स्ट है, भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने हाल ही में इतिहास रचते हुए कितने वर्ष बाद ओलंपिक मेडल जीता है? तो इकतालीस वर्ष के बाद।
पुरुष हॉकी टीम ने जर्मन को मैच में पाँच चार से हराकर ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है। इससे पहले आखिरी बार हॉकी में टीम इंडिया ने 1980 में ओलंपिक मेडल जीता था। इससे पहले भारतीय टीम साल उन्नीस सौ अड़सठ और साल उन्नीस सौ बहत्तर में ब्रॉन्ज मेडल मेडल जीता है। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन से स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत ने हाल ही में अपना पहला समुद्री परीक्षण किया है? तो पहले यह विमान पोत का वजन है चालीस हजार टन है, जो 50 साल पहले उन्नीस सौ इकहत्तर में युद्ध में अहम भूमिका निभाने वाला जहाज का नाम दिया है। नेक्स्ट है, एपीडा ने कृषि निर्यातक को बढ़ावा देने के लिए किस शहर में स्थित कृषि विज्ञान विश्वविद्यालय के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बेंगलुरु। बेंगलुरु, जिसके तहत उत्पादन विशिष्ट क्लस्टरों को सृजन द्वारा निर्यात में बढ़ावा दिया जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस संगठन ने पूर्वी लद्दाख में विश्व के सबसे ऊंचे स्थान पर वाहन चलाने योग्य सड़क का निर्माण किया है? तो सीमा सड़क संगठन ने। सीमा सड़क संगठन ने हाल ही में पूर्वी लद्दाख में उमलिंगा दर्रे के पास उन्नीस हज़ार तीन सौ फुट की ऊंचाई की अधिक से ऊंचाई पर वाहन चलाने योग्य सड़क का निर्माण किया है। इसके साथ ही बोलीविया के अठारह हज़ार नौ सौ तिरपन फुट की ऊंचाई पर सड़क निर्माण का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जो उमलिंगा दर्रे से होकर वाली बावन किलोमीटर की लंबी सड़क बनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिनेट ने हाल ही में स्कूली शिक्षा के लिए किस योजना को एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्कीस से इकतीस मार्च 2026 तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है? तो समग्र शिक्षा योजना। समग्र शिक्षा योजना को पाँच वर्ष की अवधि के लिए जारी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांध पुनर्वास और सुधार परियोजना के दूसरे चरण के लिए कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर को ऋण समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं? तो 250 मिलियन डॉलर पर। 250 मिलियन डॉलर का ऋण हस्ताक्षर किए हैं। यह सुधार परियोजना फेज टू बाह्यता सहायता प्राप्त डी फेज टू और फेज थ्री का पहला चरण है, जिसे अक्टूबर 2020 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार हाल ही में किस राज्य के बक्सर में एक बी केंद्रीय जैव चिकित्सा अपशिष्ट भट्टी का वर्चुअल उद्घाटन किया है? तो बिहार में। बिहार में दो जून 2020 में BEST टूल वेल्थ मिशन के द्वारा शुरू किया गया biomedical waste treatment innovation challenge के माध्यम से विकसित किया गया है। नेक्स्ट है, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट कब से श्रद्धालुओं को राम मंदिर में आराध्य रामलला के दर्शन के लिए अनुमति दे दी है? तो दिसंबर 2023 तक। इसके यह मंदिर का 110 एकड़ में बनाया जा रहा है। पूरे राम मंदिर कॉम्प्लेक्स का निर्माण 900 से 1000 करोड़ रुपया खर्च आएगा और यह प्रोजेक्ट 2025 में पूरा होगा।
दैनिक महत्वपूर्ण तथ्य, कार्टून नेटवर्क चैनल बट्टी कोहेन ने शुरू किया। बट्टी कोहेन एक अमेरिकी व्यापारी है जिन्होंने उनके एनिमेशन विचारधारा के लिए जाना जाता है। इसी विचारधारा के चलते एनिमेशन की दुनिया में कार्टून नेटवर्क का जन्म हुआ है। नेक्स्ट है, नासा के एक स्पेस सूट की कीमत करीब सतासी करोड़ रुपया होती है। ये कई खासियतों की वजह से इतना महंगा होता है। स्पेस सूट अपने आप में ही एक छोटी स्पेस शिप का काम करता है, इसलिए हर अंतरिक्ष यात्री इसे पहनकर चंद्रमा पर जाते हैं। नेक्स्ट है, भारत की पहली महिला जासूस रजनी पंडित है।
स्टैटिक जीके क्रिकेट के बारे में जानेंगे। क्रिकेट की शुरुआत इंग्लैंड के में हुई थी। दुनिया का पहला क्रिकेट क्लब 1760 में हुआ था। आईसीसी क्रिकेट की सर्वोच्च संस्था है जिसका मुख्यालय दुबई यूएई में है, जबकि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल यानी बीसीसीआई भारत के क्रिकेट से संबंधित सर्वोच्च संस्था है। इसमें खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होती है। भारत में रजनी ट्रॉफी भारत में रणजी ट्रॉफी की शुरुआत उन्नीस सौ चौंतीस में हुई थी। परिमाप पिच का लंबाई 22 गज, गेंद का भार 155.9 ग्राम, बैट की चौड़ाई छियानवे सेंटीमीटर अधिकतम और बल्ले बल्ले की चौड़ाई 10.9 सेंटीमीटर और स्टंप की लंबाई इकहत्तर पॉइंट वन टू सेंटीमीटर होती है। क्रिकेट के संबंधित कुछ महत्वपूर्ण trophy Ranji trophy, Irani trophy, Duleep trophy, Bihar trophy, C K Naidu trophy, Deoghar trophy, Vijay Hazare trophy, Rani Jhansi trophy महिला क्रिकेट के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट है हॉकी। हॉकी एक सर्वोच्च संस्था इंटरनेशनल हॉकी फाउंडेशन यानी एफआईएच का स्थापना 1920 में की गई थी, जिसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में है। खिलाड़ियों की संख्या कितना होती है? तो ग्यारह होती है। इसमें प्रमुख ट्रॉफियां हैं आगा खां कप, जवाहरलाल नेहरू हॉकी प्रतियोगिता, सुरजीत सिंह हॉकी प्रतियोगिता, लाल बहादुर शास्त्री हॉकी प्रतियोगिता, Gurmeet trophy, lady lady Ratan trophy, Indira Gandhi अंतर्राष्ट्रीय सर्वोच्च स्वर्ण cup, K D Singh Babu trophy. अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट अवश्य करें। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बगल में बनने वाले बेल आइकन अवश्य दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्द आ सके।